हेलो फ्रेंड्स, जब आप एक इंश्योरेंस पॉलिसी लेते हैं तो आपको समय समय पर उसका प्रीमियम यानी उसकी किश्त भरनी पड़ती है और ऐसा ना करने पर आपको की पालिसी लैप्स हो जाती है। फ्रेंड्स, आप जिस तारीख को अपनी पॉलिसी लेते हैं हर साल आपको उस तारीख से 30 दिन तक का एक्स्ट्रा टाइम मिलता है आपको प्रीमियम भरने के लिए। उसके बाद आपकी पालिसी लैप्स हो जाती है। ऐसे में आपकी लाइफ का रिस्क कवर ब्रेक हो जाता है और किसी भी अनहोनी की स्थिति में आपके परिवार को कोई क्लेम नहीं मिलता है। इसलिए आपको हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि आपको समय पर अपना प्रीमियम भर दें और आपकी पालिसी लैप्स ना हो पाए। लैप्स पॉलिसी यानी बंद पॉलिसी को दोबारा चलाने को रिवाइवल कहते हैं। पॉलिसी रिवाइवल के कई तरीके हैं। पहला तरीका है ऑर्डिनरी और सिंपल रिवाइवल। ऑर्डिनरी या सिंपल रिवाइवल में आप पॉलिसी को आसानी से रिवाइवल कर सकते हैं, पर यह सिर्फ पालिसी लैप्स होने के 6 महीने के अंदर होता है। इस तरह की रिवाइवल में हेल्थ संबंधी कोई डॉक्यूमेंट नहीं मांगा जाता है। बस आपको एक रिवाइवल फॉर्म भरना होता है, साथ में प्रीमियम और उसका ब्याज आपको चुकाना पड़ता है। दूसरे टाइप का रिवाइवल होता है जिसे मेडिकल बेसिस रिवाइवल कहते हैं। जिन पॉलिसीज का ऑर्डिनरी रिवाइवल नहीं हो सकता है वहाँ पर मेडिकल बेसिस रिवाइवल होता है। इसमें LIC द्वारा पूछे गए मेडिकल रिकॉर्ड और दूसरे सवालों का जवाब देकर आप फिर से अपनी पॉलिसी को रिवाइवल करा सकते हैं। मेडिकल बेसिस रिवाइवल आप अपनी किसी भी जान पहचान के एजेंट से आसानी से करवा सकते हैं। नेक्स्ट टाइप की जो रिवाइवल है उसे कहते हैं स्पेशल रिवाइवल स्कीम। जब पॉलिसी काफ़ी समय तक बंद होती है तो ऐसी बंद पॉलिसी को फिर से चलाने के लिए LIC समय समय पर रिवाइवल कैंपेन चलाती है, जिसमें बचा हुआ प्रीमियम एक साथ जमा करने पर ब्याज में कुछ छूट यानी रिबेट होती है। ज़्यादातर शाखाओं में यह कैंपेन सितंबर से लेकर अक्टूबर में चलाया जाता है, पर जोन के हिसाब से ये अलग-अलग समय पर भी हो सकता है या मैक्सिमम 5 साल के लिए ही होता है। और फोर्थ टाइप का जो रिवाइवल है उसे कहते हैं इंस्टॉलमेंट रिवाइवल स्कीम। यह बेहतर रिवाइवल प्लान है यानी बेस्ट रिवाइवल प्लान है। यह स्कीम उन लोगों के लिए है जो प्रीमियम का भुगतान एक साथ नहीं कर सकते हैं। इसमें आप बचे हुए प्रीमियम को कुछ इंस्टॉलमेंट में भी जमा कर सकते हैं, जैसे ईयरली, हाफ ईयरली या क्वार्टरली। तो चलिए फ्रेंड्स, अब बात करते हैं लैप्सेशन इन टर्म इंश्योरेंस। अगर आपके टर्म इंश्योरेंस में लैप्सेशन हो जाता है तो आपको काफ़ी नुकसान उठाना पड़ता है। आपका टर्म इंश्योरेंस अगर लैप्स हो तो आपके नए इंश्योरेंस से ज़्यादा प्रीमियम आपको चुकाना पड़ता है, यानी आपको और एक्स्ट्रा प्रीमियम उसमें चुकाना पड़ता है। किसी भी तरह की पालिसी लैप्स होने पर आपको नई पॉलिसी लेने या नई पॉलिसी पर क्लेम करने में दिक्कतें आती हैं, काफ़ी प्रॉब्लम आ सकती है। आइए फ्रेंड्स, एक एग्जाम्पल से समझते हैं कि टर्म इंश्योरेंस में लैप्सेशन होने पर हमें क्या नुकसान हो सकता है। अगर आप 25 साल के हैं और आपको टर्म इंश्योरेंस की सालाना किश्त 8,000 रुपये जमा करनी पड़ती है, तो 2 साल के बाद आपकी पॉलिसी 2 साल के लिए लैप्स हो गई है। तो पहले 2 साल आप 8,000 रुपये के हिसाब से 16,000 रुपये का आपने प्रीमियम जमा किया, पर लैप्सेशन के कारण आपको अगले 2 साल का प्रीमियम में रेनुअल फ़ी, लेट फ़ी और इंस्टॉलमेंट मिलाकर आपको 20,000 रुपये चुकाने पड़ेंगे, जबकि नई पॉलिसी उसे आसानी से आप 9,000 रुपये सालाना पर मिल जाएगी। कुल मिलाकर सेम रिस्क कवर के लिए उसे आपको 2,000 रुपये एक्स्ट्रा चुकाने पड़ते हैं। तो I hope friends आपको ये वीडियो समझ आया होगा। Thank you.